स्वागत है मेरे चैनल में और आज बनाते हैं पड़ावट से मूंग दाल तड़का इस तड़के से आपकी मूंग दाल जो साधी साधी सी लगती है वो लगने लगेगी बहतरी तो दोस्तों यहां मैंने देशी घी गरम किया है इसमें मैं डालने जा रही हूं थोड़ी सी हीं तक डालने लगते हैं इसमें डाल पर जालेक हैं चैनल थाल और नहीं ठाल हुआ है एक से देट थे मच जिर्णे पर खेलए यहां थे बड़े बाल दाल तर्पेजर्णी यहां बार जाल रहे हूं तर प्याज तो द्याज को अच्छी से शाट करेंगे बाद यहां मैं डाल प्लामाजीह विखेताम प्लामस्थ करिका घंड जुटे ए-पहर दोन द्वीक्स यहां मैंने दो टमाटर चॉप की हैं चुटी चुटी चुटे और इसको यहां पे मिक्स तरहें नेक्स्ट रबिस में मैं फोड़ा सा नमक दाल हूँ यहां पे मैं धनिया का जंडी वर्जे हिस्चे को थोड़ा सा इसमें डालती हूँ प्राइब करते वक्ती थोड़ा गालेश ने रखने अब इसमें डालती हूँ हल्की से हल्दी आध्ये से भी कम चमज़ने यहां और इसको दिक्स कर लेके ने पाउडर डालागा मैंने तरह त्राइब देते हैं टमाटर के गलने तक त्राइब इस तरीके सब्सक्राइब कि मैं इसमें वक्ति दाथ गालीए उसमेन हम आधा काऊड़ा गालेश दाल सकता हैं मैं जो बस ने हम इसमें पानील दाल दाल이면ेता हम तरह दो दालाड़ा पानी मैं इसमें एक बएल लगा देती हूं। लेखे ने वहतरीन कलर और अच्छी जाइके दाल हमारी मूंग दाल रडी है तब पसंद आए दोस्तों तो लाइक शेर सब्सक्राइब तब करिए का तक के लिए बाबाय और बाबाई करने से पहले मैं आपको सर्फ करके से जरुर दिखाऊंगे यहाँ भी फ्रेंट्स मैंने अपनी दाल तड़का को सर्फ कर लिया है और इससे टेस करके दिखाएंगे हमारे मास मेरी मासर शेफ अद्वेक तो देखना गरम नहीं होनी चाहिए है गरम है यह ट्राइक करो अच्छा टीके ठीके लो ठंडी कर दी ममा ने आचाओ चल दी आओ टेस्स करो कैसी है कैसी है यामी है ओके थैंक यू बबाई झाल बबाई झाल बबाई झाल बबाई